गरीब लड़का, अमीर लड़की, एक मुसलमान, एक हिंदू। लड़की के पिता का रिश्ते के सख्त खिलाफ होना और रातों रात लड़की के हाथ पीले करने के वास्ते देखते देखते लड़का ही तय कर देना। लाचार नजरों से बेटी की बेबसी देखते रहने वाली माँ और हीरोइन के प्रेमी की कुटाई और गड़गड़ाहट के साथ बादलों का फटना, बिजली गिरना, नदियों में बाढ़ आ जाना। जब प्रकृति प्रेमियों के साथ होगी ना तो उनको मिलने से भला कौन ही रोक सकेगा। अब तक बॉलीवुड में कई लव बेस्ड फिल्में बन चुकी हैं और हर बार कहानी में इन प्यार करने वालों के लिए दुनिया और समाज तो दुश्मन ही बन जाते हैं, लेकिन फिल्म केदारनाथ की कहानी बस थोड़ी सी अलग है। अभिषेक कपूर ने अपनी इस फिल्म को केदारनाथ आपदा से जोड़ के बनाया है, जो प्रकृति के भयानक प्रकोप को दिखाती ही है और साथ ही साथ मुक्कू और मंसूर के प्रेम की कहानी को भी बयां करती है। और आज हम आपको इसी फिल्म के कुछ बिहाइंड द सीन्स भी दिखाएंगे जो कि इस मूवी की स्टोरी से भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, इसीलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। और साथ ही साथ अगर आपको केदारनाथ मूवी पसंद है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब दोस्तों बात करें मूवी के पहले बिहाइंड द सीन्स के बारे में, तो आपको बता दें कि जब पहली बार सारा अली मंसूर यानी कि sushant singh rajput के खच्चर पर आकर बैठती हैं और वो उनसे केदारनाथ चलने को कहती हैं, तो उसी टाइम का ये बिहाइंड द सीन है। और रामबाड़ा जाते समय जिस सीन को शूट किया जाता था और वो फिल्म सिटी का ही है, ना कि केदारनाथ का। इसे वीएफएक्स और सीजीआई की मदद से क्रिएट किया गया था। अब दोस्तों आपको बता दें कि मूवी के आधे से ज्यादा सीन्स को गौरी कुंड में शूट किया गया है और बाकी के सीन्स को अलग अलग लोकेशंस पर शूट किया गया था। और साथ ही आपको बता दें कि इस फिल्म में केदारनाथ मंदिर को दिखाने के लिए मुंबई में जो फिल्म सिटी है वहां पर इस फिल्म का बाकायदा सेट तैयार किया गया था, जहां पर काफी सारे घर, दुकान, एसेट्स केदारनाथ की तरह ही बिल्कुल बनाए गए थे। और साथ ही अगर बात करें केदारनाथ मंदिर की, तो आपको बता दें कि मुंबई की फिल्म सिटी में केदारनाथ का हूबहू मंदिर भी तैयार किया गया था। <laughs> जी हाँ, और साथ ही केदारनाथ मूवी के सेट को डिजाइन किया गया था प्रोडक्शन डिजाइनर मयूर शर्मा ने। अब बात करें मूवी के अगले बिहाइंड द सीन के बारे में, तो आपको बता दें कि मंसूर और मंदाकिनी दोनों को ही एक पहाड़ी पर जाते हुए दिखाया जाता है, जहां पर तेज बारिश होने लगती है। और आपको बता दें कि ये भी एक सेट ही है और इस सीन को कुछ इस तरह से शूट किया गया था जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हैं। और आपको बता दें कि रियल लोकेशन पर टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस हुआ करता था। इस तरह के ठंडे क्लाइमेट में शूटिंग करना बहुत मुश्किल होता था, इसीलिए केदारनाथ मंदिर और उसके रास्ते को जो कि बाढ़ की वजह से तहस नहस हो चुका है, उन्हें रिक्रिएट किया गया था। और आपको बता दें कि सुशांत को फिल्म में इसी गांव का दिखाया गया और साथ ही साथ आर्टिफिशियल बर्फ भी बनाई गई थी। और साथ ही बात करें उस घर की जहां sushant singh rajput यानी कि मंसूर इस फिल्म में रहा करते थे। आपको बता दें कि इस सीन को ऐसे शूट किया गया था जहां मंसूर की मां सिलाई मशीन चलाते हुए दिख रही हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि इस सीन को रियल में एक विलेज में शूट किया गया था, जहां इस घर को लगभग तीन महीने के लिए रेंट पर लिया गया था। और आपको बता दें कि ऐसा भी नहीं है कि सारे के सारे सीन ही फिल्म सिटी में शूट किए गए हैं, ऐसे बहुत से सीन्स भी हैं जो केदारनाथ में ही शूट किए गए थे। और यहाँ पर कुछ रास्तों के सीन्स तो ऐसे भी हैं जिनको फिल्म सिटी में ही अलग से सेटअप बनाकर ब्लू स्क्रीन पर शूट किया गया था। शूटिंग में सुविधा के लिए मेकर्स ने पांडवों द्वारा बनाए गए मंदिर को मुंबई के फिल्म सिटी में बनाया था। और इस बारे में बताते हुए फिल्म के प्रोडक्शन डिजाइनर मयूर शर्मा कहते हैं कि केदारनाथ मंदिर में बहुत भीड़ भाड़ होती है और हम कैमरा मूवमेंट के लिए स्पेस चाहते थे, जिस वजह से फिल्म सिटी में मंदिर तैयार किया गया था। और साथ ही आपको बता दें कि फिल्म में जो केदार वैली का जो बिहाइंड द सीन दिखाया गया ना, और साथ ही जो मंदाकिनी रिवर में इतना सारा पानी दिखाया गया था, वो रियल में शूटिंग के समय पर इतना नहीं था। इसे वीएफएक्स और एडिटिंग की मदद से एडिट करके इतना इनहेंस करके दिखाया गया था। गांव और मंदिर को फिल्म सिटी के मैदान में बनाया गया था और मयूर जो कि पहले फुकरे रिटर्न्स में काम कर चुके हैं, कहते हैं तीर्थ यात्रा सीक्वेंस मुंबई में शूट किया गया था। गांव के बाहर का शूट रियल लोकेशन पर फिल्माया गया है, जो कि त्रिजुगी नारायण गांव है, जो सोनप्रयाग के पास स्थित है। और साथ ही मूवी का वो सीन जब सारा अली खान यानी कि मुक्कू sushant singh rajput के घर के बाहर बैठकर बहुत ही तेज बारिश में रो रही होती है। इस सीन को कुछ इस तरीके से शूट किया गया था, जिसके बाद तो मुक्कू के पिता सारा अली खान को ढूंढते हुए मंसूर के घर तक आ जाते हैं, जिसका बिहाइंड द सीन आप अपनी इस वीडियो में देख ही सकते हैं। सही है ना? अब बात करें फिल्म में सारा अली खान की शादी के सीन के बारे में, तो आपको बता दें दोस्तों कि सारा अली खान के पिता इस मूवी में उनकी जबरदस्त किसी और लड़के से शादी करवाना चाह रहे होते हैं, लेकिन मुक्कू यानी कि सारा अली खान अपनी कलाई की नस काट लेती हैं। और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि शादी के जोड़े में सारा अली खान अपने घर की सीढ़ी पर चढ़ती हुई नजर आ रही हैं और ये सीन वीएफएक्स का बिहाइंड द सीन है। और साथ ही मूवी का वो सीन जहां sushant singh rajput केदारनाथ ट्रैक पर दौड़ते हुए नजर आते हैं, और दोस्तों ये उसी का वीएफएक्स सीन है जहां पर आप देख सकते हैं कि इस मूवी में बाढ़ वाले सीन को दिखाने के लिए फिल्म सिटी में ब्लॉकेज लगाकर काफी सारा पानी भर दिया गया था और फिल्म सिटी में इस सीन को कुछ इस तरह से शूट किया गया था, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा रियल लग रहा है। और आपको बता दें कि इस सीन को किसी और ने नहीं बल्कि एक्शन डायरेक्टर देव जज ने तैयार किया था। और आपको बता दें कि इस सीन को क्रिएट करने के लिए काफी मशक्कत की गई थी, क्योंकि इस सीन में लहरें दिखाने के लिए पानी का फ्लो बहुत ही ज्यादा रखना पड़ा था। और साथ ही इस सीन को दिखाने के लिए कुछ इस तरह से सेटअप तैयार किए गए थे जहां काफी सारा पानी एक साथ छोड़ा जाता था। और आपको बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग के लिए कम से कम 50 लाख लीटर पानी का यूज किया गया था। इस सीन को मुंबई के पास खोपोली में फिल्माया गया था। बड़ा टैंक जो कि स्विमिंग टैंक की तरह दिखता है, उसमें घर बनाए गए थे जिन्हें बाद में डूबा हुआ दिखाया गया। कलाकारों ने भी पानी के अंदर शूट किया और उन्हें बाढ़ में फंसा हुआ दिखाया गया। अब बात करें फिल्म की कहानी की, हालांकि आपने फिल्म देख ली होगी, लेकिन फिर भी हम आपको अगर इसकी कहानी के बारे में बताएं तो आपको बता दें कि फिल्म केदारनाथ की कहानी एक पुजारी की बेटी मुक्की की है, जो चुलबुली तो है साथ ही साथ जिद्दी भी है, जिसे वहीं के रहने वाले मुसलमान पिट्ठू वाले मंसूर यानी कि sushant singh rajput से प्यार हो जाता है। दोनों एक दूसरे को बेपनाह प्यार करने लगते हैं। वहीं इन दोनों की प्रेम कहानी के साथ साथ केदारनाथ में एक भारी तबाही भी धीरे धीरे अपना रौद्र रूप धारण कर लेती है, जिससे पूरा शहर अनजान है। फिलहाल कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पुजारी के घर वालों को मालूम चलता है कि उसकी बेटी एक मुसलमान से प्यार करती है, जिसके बाद शुरू होता है प्यार और समाज के बीच में जंग। लेकिन मुक्कू समाज और परिवार के डर से मंसूर को नहीं छोड़ती। अभिषेक कपूर की फिल्म केदारनाथ की शूटिंग पहाड़ों और खूबसूरत वादियों के बीच में हुई है। ड्रोन कैमरों की मदद से की गई फिल्म की सिनेमाटोग्राफी और स्पेशल इफेक्ट इसे चार चांद लगाते हैं, लेकिन फिल्म की कहानी पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए था, जो कि भटकती हुई दिखाई देती है। फिल्म की कहानी एक साधारण सी प्रेम कहानी है, जिसे 2013 की बाढ़ की परिस्थितियों के साथ उसके ही आसपास यानी कि उसके इर्द गिर्द बुना गया है। अधिकतर मामलों में फिल्म बाकी मुद्दों को भूलती हुई नजर आती है। ऐसा लगता है कि फिल्म केदारनाथ की कहानी केवल दर्शकों को भटकाने के लिए दिखाया गया है। अब बात करें सारा अली खान की एक्टिंग की, तो आपको बता दें कि सारा अली खान ने अपनी डेब्यू फिल्म में शानदार एक्टिंग की। उन्होंने अपने किरदार को हूबहू पर्दे पर उकेरा है। बाकी मुक्कू की बहन के रोल में पूजा गौर है, जो कि अपनी बहन के खिलाफ साजिश करती हुई दिखाई देती है। किसी भी फिल्म को हिट करने में उसका संगीत काफी अहम रोल निभाता है। अरिजीत सिंह का गाया हुआ गाना जानिसार, काफिराना आपको कुछ हद तक पसंद आएगा। अगर आप लव स्टोरी टाइप की फिल्मों के शौकीन हैं और नए टैलेंट के दीवाने हैं तो आप सारा अली खान की वजह से इस फिल्म को देख सकते हैं। खूबसूरत सारा अली खान अपनी मां अमृता सिंह की याद दिलाती हैं। तो दोस्तों, अगर आपने भी केदारनाथ फिल्म देखी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको फिल्म कैसी लगी और साथ ही साथ इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।